हलो दोस्तों आप सभी को मैं नमस्कार आप सभी का रिटेल स्मार्ट इंविश्टर यूट्यूब चैनल पर शौगत है दोस्तों इस वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं L&T Technology Services Limited के बारे में जो की L&T Group की एक कमपनी है और इसमें हम लोगों ने आज गिरावट के साथ क्लोजिंग होते वे देखा है यह 2712 रुपे पर क्लोजिंग दिया है और अगर इसके 52 वीक हाई की बात करें दोस्तों तो यह 2807 रुपे देखने को मिल रहा है जबकि यह 2712 रुपे पर क्लोजिंग दिया है तो हम लोग यह कह सकते हैं कि यह अपने 52 वीक हाई के आसपास ट्रेड कर रहा है तो हम लोग यह जानने की कोशिस करेंगे कि आने वाले दिनों में L&T Technology Services Limited के सेर भाव किस परकार से पर नीचे लुड़क जाएगा इन सारी बातों पर हम लोग आज इस वीडियो में चर्चा करने जा रहे हैं और चर्चा के दोस्तों आधार भी होगे हम लोग इसके fundamental को एनलाइज करेंगे इसके technical को भी एनलाइज करेंगे इसके share holding pattern को भी देखेंगे और इस वीडियो के last में ह सबसे पहले हम लोग technical chart को देखते हैं यहाँ पर screen पर दोस्तों हम लोगो technical chart देखने को मिल रहा है यह daily chart है तो इसके technical indicator यह जो green valley line है दोस्तों यह 50 days मा है यह yellow valley line 100 days मा है red valley line 200 days मा है और जैसा कि हम लोग देख रहा है कि LTTS का share भाव 2712 रुपे पर देखने को मिल रहा है जो कि अपने 50 days 100 days 200 days मा के ऊपर जा करके यह trade कर रहा है तो हम लोग यह कर सकते हैं कि overall LTTS का जो share भाव है वो bullish page में चलता हुआ देखने को मिल रहा है दोस्तों जैसा कि हम लोग देख रहा है कि LTTS 2712 रुपे पर closing देता हुआ देखने को मिल रहा है और यह दोस्तों इस level पर अगर ह काम कर रहा है और इस resistance को यह share जो है कई बार पार करने का कोशिस किया यहां पर देखिए पहली बार कोशिस किया फिर यहां पर देखिए दूसरी बार किया और आज इसने तीसरी बार कोशिस किया लेकिन इसमें फिर से गिरावट देखने को मिली है तो हम लोग आज इस पीछे जाएगा या यह उपर जाएगा तो किस कारण से जाएगा तो कोई भी सेर तभी हाइर हाई लगाता है जब उसके रिजल्ट सांदार देखने को मिलते हैं और बड़े निवेसक अगर बुली सोते हैं जिस स्टॉक में तो उस स्टॉक में हम लोग लगातार जो तेजी बनता हुआ देख पाता है तो अब हम लोग इस वीडियो में यह समझाएगा कि LTS के फंडामेंटल्स काहसे हैं इसको जानने के लिए अगर हम लोग इसके Financial Overview को चेक करें तो यह Company का Market Cap तकरिवन 29,000 करोड देखने को मिल रहा है और Return on Equity की बात करें तो काफी सांदार 31.3% देखने को मिल रहा है Return on Capital Employed 43% के आसपास देखने को मिल रहा है पर Motors की Holding काफी तगड़ी 74.3% देखने को मिल रही है Interest Coverage Ratio जिसको हम लोग Date Paying Capacity भी कहते हैं यह तकरिवन 22 गुना देखने को मिल रहा है Dividend Yield भी 0.77% देखने को मिल रहा है तो हम लोग यहाँ पर देख रहे हैं दसतो कि इसके Financial जो है LTTS के वो काफी सही देखने को मिल रहा है काफी सुधरे भी देखने को मिल रहा है इसके Financial Overview से हम लोग यह समझ पा रहा है कि LTTS के Fundamental जो है वो काफी अच्छे हम लोगों को देखने को मिल सकते हैं तो इसके Fundamental को चेक करने के लिए दोस्तो इसके Profit and Loss Account को चेक करना पड़ेगा कि इसने पास्ट में किस प्रकार का रिजल्ट अपने निवेस्टों के सामने लाई है यह कंपनी तो इसके Sales Figure को FY15 से चेक करें दोस्तो इनके Sales Figure साल दर साल लगातार बढ़ते वे देखने को मिल रहा है यह देखिए अगर नेट प्रॉफिट के ग्रोथ की बात करें तो FY15 में इनका नेट प्रॉफिट 311 करोड हुआ करता था जो कि FY20 में बढ़ करके 899 करोड देखने को मिल रहा है तो इस प्रकार से हम लोग देख पा रहा है कि इनके पूरे प्रियर्ड में FY15 से लेके FY20 के बीच में इनके जो नेट प्रॉफिट है वो 2.5 टाइम से ज्यादा होते हुए हम लोग उना देखे हैं यह नहीं कि इनके जो सेल्स बढ़ है इस पूरे प्रियर्ड में दो गुना बढ़ है जबकि प्रॉफिट जो है धाई गुना से ज्यादा बढ़ते हुए देखने को मिले है तो हम लो काफी सांदार गती से बढ़ते हुए देखने को मिल रहा है तो हम लोग यह कर सकते हैं कि यह काफी अच्छे ढंक से अपने बिजनेस को रन कर रही है जिसके चलते हैं इनके नके उल सेल्स बलके नेट प्रॉफिट और रिजर्ब भी लगातार बढ़ते हुए देखने को मि रही है और जैसा कि हम लोग देख रहे हैं दोस्तों कि इसके डिवीडेंट के जो परसेंटेज हैं वो भी लगातार अप्रेंड में चल रहा है याने कि हर साल यह पिछले बार के से ज्यादा डिवीडेंट पे कर रही है याने कि यह कंपनी काफी अच्छे ढंक से अपने ब जान भी हम लोग देख लेते हैं कि बड़े निवेसक इस पर क्या भ्यू रखते हैं तो यहां पर देखिए नंबर ओफ एफाइज की होल्डिंग है इस सेर में हम लोगों ने बढ़ते वे देखी है दिसंबर क्वाटर में और टोटल नंबर ओफ एफाइज की संख्या जो पहले 167 हुआ करती थी वो बढ़ करके 191 हो गई है यानि कि नंबर ओफ फाइज इसमें ज्यादा बूलिस होते वे देखने को मिलने हैं मीचोल फंड वालों ने भी अपनी होल्डिंग इसमें कुछ हद तक बढ़ाते वे हम लोग देख पा रहे हैं और नंबर ओफ मीचोल कि भी संख्या इसमें 16 से बढ़ करके 19 हो गई है इसमें होल्डिंग अपना बढ़ाते वे देखेगा हैं दिसंबर क्वाटर में तो कुल मिला के हम लोग बोल सकते हैं कि जो बड़े निवेसक हैं लगातार पोजीटिव हो रहे हैं बुलिस हो रहे हैं तो हम लोग उने जैस कि देखा दोस्तों कि इसके फंडमेंटल्स अच्छे हैं उस प्रकार से जो बड़े निवेसक हैं वो भी इस स्टॉक को लेकर के काफी बुलिस होते हुए देखने को मिल रहे हैं तो दोस्तों अभी तक हम लोगों ने जाना कि LTS के फंडमेंटल्स काफी सुधरे हुए हैं तो अब हम लोग कैसे जाने कि ये स्टॉक जो की बार-बार 2712 के लेवल पर जाकर के नीचे लुड़क जा रहा है इस बार ये उपर जा पाएगा या नहीं हम लोग कैसे जाने तो इसके लिए दोस्तों हम लोगों को इसके क्वार्टरली रिजल्ट जो रिसेंटली इन्हों रिपोर्ट किया है जो कि लास्ट ये चौदा सो तैस करोड देखने को मिल ला था तो इस प्रकार हम लोग देख रहा है कि इनके जो रिभेन्यू है वो प्री कोवीड लेवल के आसपस नहीं पहुंच पाए हैं इन्हापर निगेटिव ग्रोथ देखने को मिल रहा है अब बात करें नेट प्रॉफिट की तो लास्ट येर दिसंबर क्वाटर में 204 करोड का नेट प्रॉफिट रिपोर्ट की थी जो कि इस बर घट करके 186 करोड होता हुआ देखने को मिल ला है तो इनके जो नेट प्रॉफिट है वो भी प्री कोवीड लेवल के आसपस हैं नहीं पहुंचते हैं हम लोग देख पा रहे हैं तो अभी तक हम लोग उने पाया दोस्तो कि एल्टीटीएस के एनवल रिजल्ट तो काफी सांदार रहे थे लेकिन ये कंपनी अपने प्री कोवीड लेवल के आसपस बिजनेस को नहीं ला पाई है तो हम लोग इसको इनके जो आप बोल सकते हैं लेकिन दोस्तो ध्याम दिजिएगा ल्टीटीएस जो है ओटो मोवाइल सेक्टर को कैटर करती है ओटो मोवाइल सेक्टर काफी दिनों से धाई सालों से मंदी में चल रहा था अब उसमें हम लोग कुछ ग्रोथ देख रहे हैं उसमें कुछ तेजी बनता मोवाइल सेक्टर को कैटर करती है तो हम लोग इसको अटो मोवाइल सेक्टर का प्रोक्सी प्लेयर भी बोल सकते हैं तो इसलिए इसमें हम लोगों ने तेजी होते वे देखी और यह स्टॉक बार-बार कोशिस कर रहा है कि अपने 2712 के लेवल को तोड़ करके ऊपर निकले तो अब हम लोग दोस्तों क्या नुमान लगा है दोस्तों जितने भी टेक्निकल इंडिकेटर वो यह सर्जेस्ट कर रहा है कि ल्ट्टीएस काफी बुलिस फेज में जा चुका है और यह बार-बार ब्रेकाउट देने की कोशिस कर रहा है लेकिन इसमें बिक्वाली आ जात अब बात आती है दोस्तों लेवल की कि अगर इसमें ब्रेकाउट आता है तो यह सेर कहां तक जा सकता है तो हम लोगों ने अल्रेडी कुछ सपोर्ट और रेसिस्टेंस लगा के रखे हैं तो जो इमेडियेट जो हम लोगों को टार्गेट देखने को मिल रहा है लेकिन ध्यान दिजाएगा दोस्तों यह जो लेवल है यह लॉंग टम टार्गेट है यह तुरत आता हुआ हम लोग नहीं देख पाएंगे इस अस्तर पर आने के लिए सबसे पहले तो इसे ब्रेक आउट देना पड़ेगा उपरी अस्तर उपर और इस बीच में यह काफी अप एंड डाउन से दिखाएगा लेकिन अल्टिमेटली जो है यह अगले एक साल में आज की डेट से यह एक साल में यह 3500 के लेबल तक जा सकता है अगर इसके जो quarter 4 के result सांधार आते हैं तो इस stock में हम लोग काफी तेजी होता हुआ देख पाएंगे और यह अगले एक साल में 3500 के लेबल को छूता हुआ हम लोग अब उससे देखेंगे ऐसा इसके जो technical chart हैं वो suggest कर रहे हैं और fundamentals तो इस stock के काफी strong है ही तो दोस्तों उमीद है कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया और पसंद आया तो आप मेरे comment box में जाए comment करें और आप मेरे next वीडियो को इंतियार करेंगे दोस्तों तब तक कि लाप सभी को मैं नाश्कार